उस समय महा तेजस्वी भगवान विष्णु, जिनके शरीर पर पीतांबर थे और हाथों में शंख, चक्र एवं गदा आयुध से शोभा पा रहे थे, जगतपति वहां आए। भगवान विष्णु वैनतेय यानी गरुड़ पे सवार इस भांति दिख रहे थे जैसे मेघ के ऊपर सूर्य दिखता है, और उनके दोनों भुजाओं पर तपाए हुए सुवर्ण के केयूर प्रकाशित हो रहे थे। सभी देवताओं ने उनको देखकर वंदना की और ब्रह्मा जी से मिलने के पश्चात सावधानी के साथ वह सभा में बैठे। तब सभी देवता विनीत भाव से उनकी स्तुति करते हुए यह वचन कहे, हे भगवन, हम तीनों लोकों के हित की कामना से आपके ऊपर एक कार्य का भार दे रहे हैं। इस कार्य के लिए आपको राजा दशरथ, जो अयोध्या के राजा हैं, राजा दशरथ धर्मज्ञ हैं, उदार स्वभाव के हैं और महर्षियों के समान तेजस्वी हैं, और उनकी तीन रानियां हैं जो ह्री, श्री एवं कीर्ति के समान देवी स्वरूप हैं।